दोस्तों, हमें एक कमेंट आया था, मेरा pan card gum ho gya hai, लगभग टेन ईयर हो गया है, मैं चाहती हूँ अभी बनाऊँ, लेकिन मेरा पहले का नंबर कुछ भी नहीं है मेरे पास, एक्टिव है या नहीं वो भी नहीं पता है, मैं परेशान हूँ, तो इसका कोई सोल्यूशन है? तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप अपना pan card खो चुके हैं, आपको आपका पैन नंबर नहीं पता है, आपको ये भी नहीं पता है कि आपका pan card एक्टिव है या फिर नहीं, तो आज की इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि कैसे आप अपना पैन नंबर पता कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है, अगर आप किसी भी टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो उस टॉपिक से रिलेटेड जो है आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में अगर आपके कमेंट को पिक किया जाता है तो आप जिस टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं वो आपको मिल जाएगी। दोस्तों चलिए अब बात करते हैं कि आप अपने खोए हुए पैन नंबर को कैसे पता कर सकते हैं। तो दोस्तों उसके लिए जो है सबसे पहले हम यहाँ पे NSDL की ऑफिशियल साइट पे आएंगे। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि अगर हम यहाँ पे डाउनलोड करना चाहते हैं ई pan card, तो उसके लिए जो है हमें यहाँ पे पैन नंबर पता होना चाहिए। एंड उसी के साथ अगर आप रीप्रिंट करना चाहते हैं अपने pan card को, तब भी जो है आपको पैन नंबर पता होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे जो है इसके लिए मैं आपको दो मेथड्स बताने वाला हूँ जो कि लेजिट है एंड यहाँ पे वर्क करते हैं हंड्रेड परसेंट। लेकिन अगर आपके लिए पहला वाला वर्क नहीं करता है तो आप सेकंड वाला मेथड यूज करेंगे तो हंड्रेड परसेंट यहाँ पे वर्क होगा और आप अपना खोया हुआ पैन नंबर यहाँ पे पा सकते हैं और पता कर सकते हैं कि आपका पैन नंबर एक्टिव है या फिर नहीं है। तो दोस्तों पहला जो मेथड है उसके लिए आपको यहाँ पे income tax dot G O V dot in की साइट पे आ जाना है। तो यहाँ पे इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस पेज पे आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्विक लिंक्स का ऑप्शन मिलेगा। क्विक लिंक्स में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। दोस्तों नीचे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा नो टेन डिटेल्स का। दोस्तों आप नो टेन डिटेल्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, दोस्तों यहाँ पे पेज ओपन हो जाएगा नो टेन डिटेल्स का। तो दोस्तों यहाँ पे जो है आप अपनी टेन डिटेल्स यहाँ पे सर्च करेंगे तो वहाँ पे आपको पैन नंबर भी देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों जैसा कि आपको यहाँ पे टेन सर्च में जो है नेम को सेलेक्ट कर लेना है एंड उसके बाद आपको कैटेगरी ऑफ डिटेक्टर में जो है यहाँ पे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आपको इंडिविजुअल एच यू एफ को सेलेक्ट कर लेना है एंड उसके बाद आपको नेम ऑफ डिटेक्टर में जो है अपना फुल नेम एंटर करना है एंड उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी स्टेट को सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपकी स्टेट है। एंड उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है, वही मोबाइल नंबर एंटर करेंगे जो आपके पास प्रेजेंट टाइम में है। एंड उसके बाद आपको नीचे कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आप जो मोबाइल नंबर एंटर करेंगे उस पर जो है एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी यहाँ पे आपको एंटर करना है और नीचे वैलिडेट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे आप वैलिडेट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपको serial number, name of detector and city देखने को मिल जाएगी। अब यहाँ पे आपको जो है नेम फाइंड कर लेना है कि आपका नेम क्या है। आप यहाँ पे अपने नेम के अनुसार जो है यहाँ पे देख सकते हैं कि आपकी जो सिटी है वो कौन सी है। और यहाँ पे जो है अगर आपको लिस्ट देखने को मिल जाती है तो यहाँ पे जो है आपका काम बन जाएगा, क्योंकि जैसे ही आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि हम यहाँ पे अपना नेम सेलेक्ट कर लेते हैं तो यहाँ पे जो है हमें टैन नंबर और उसके नीचे ही हमें यहाँ पे पैन नंबर भी देखने को मिल जाएगा। और इस तरीके से जो है आप यहाँ पे अपनी डिटेल्स को यहाँ पे चेक कर पाएंगे। दोस्तों ये था फर्स्ट मेथड, लेकिन यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि 100 में से जो है यहाँ पे 60% लोगों को यहाँ पे उनका पैन नंबर देखने को नहीं मिलेगा, यानी कि उनको उनकी डिटेल्स देखने को नहीं मिलेगी। तो उनके लिए जो है एक लास्ट ऑप्शन बच जाता है जिसके थ्रू जो है वो अपनी सारी डिटेल्स चेक कर सकते हैं, अपना पैन नंबर पता कर सकते हैं। तो दोस्तों उसके लिए जो है यहाँ पे आपको होम पेज पे आ जाना है। इस वेबसाइट के होम पेज पे आप आएंगे तो आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट के नीचे हेल्प डेस्क नंबर्स का ऑप्शन मिलेगा। आप सिंपल इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपके सामने कॉन्टैक्टस का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे जो है आपको बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे सर्विसेज के नंबर्स देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा टैक्स इंफॉर्मेशन नेटवर्क, जिसमें कि बताया गया है कि queries related to PAN and TAN application for issuance update through NSDL। अगर आपका NSDL के थ्रू pan card बना होगा तो वो आपको सारी डिटेल्स आपकी बता देंगे। दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे नंबर देखने को मिल जाएगा। इस नंबर पे जो है आपको कॉल करनी है। कॉल करने के बाद जो है यहाँ पे आपकी डिटेल्स पूछी जाएंगी। आपकी डिटेल जो कि आपका नेम, आपके फादर का नेम, डेट ऑफ बर्थ, आपका मोबाइल नंबर। अगर आपको मोबाइल नंबर नहीं पता है तो वो आप उनको बता सकते हैं कि आपका pan card खो चुका है और आपको नहीं पता है कि आपका मोबाइल नंबर कौन सा लिंक्ड है उसके साथ, तो वो आपकी डिटेल जो है वो वेरीफाई करेंगे और आपको आपका पैन नंबर बता देंगे अगर उनको आपकी सारी डिटेल्स सही लगती हैं। अगर दोस्तों आपको फ़ोन कॉल पे यहाँ पे आपका पैन नंबर नहीं बताया जाता है, यानी कि वो आपकी डिटेल्स को वेरीफाई नहीं कर पा रहे हैं, तो इस केस में जो है आपको क्या करना है, आप जिस भी स्टेट में रहते हैं, जिस भी सिटी में रहते हैं, आपको अपने नियर बाय यहाँ पे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को ऑफिस को फाइंड कर लेना है। गूगल में जो है आप ये सर्च कर सकते हैं कि आपके नियर बाय कौन सा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है, आपको वहाँ पे जाना है और वहाँ पे आप अपनी डिटेल्स बताएंगे एंड वहाँ पे आप अपना Aadhaar Card देंगे। अपनी डिटेल्स वेरीफाई करवाने के बाद जो है आपको डिटेल में बता दिया जाएगा कि आपका पहले कोई pan card बना हुआ है या फिर नहीं बना हुआ है। अगर बना हुआ है तो वो आपको बता देंगे और आपका पैन नंबर भी वहां पे आपको बता देंगे। तो दोस्तों यही आपके लिए लास्ट ऑप्शन है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, आपके लिए हेल्पफुल रही हो, तो इस वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर आपका कोई क्वेश्चन है जिसपे कि आप वीडियो चाहते हैं तो उसके लिए नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.